और चले इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर सबसे पहले चान लीजिए यूक्रेणी सेना ने शनिवार को लड़ाई में रूस के नौ फाइटर जेट्स मार किराए हैं और इतना ही नहीं बलकि यूक्रेणी मीडिया ने ये भी कहा कि उन फाइटर जेट्स की जो तस्वीरे हैं वो भी सामने रखी और कहा कि ये वो नौ फाइटर जेट्स हैं जिने पिछले 24 घंटे में मार गिराया गया है और ये नौ तस्वीरे देखिए जो यूक्रेणी मीडिया की ओर से शेयर की गई है और कहा गया है कि वो नौ फाइटर जेट्स हैं रूस के जिने पिछले 24 चम्छेमें यूक्रेंगान ग्यार को बड़ा दावा यहां पर उक्रेंटी विइूर इन फाइट्टेमें उलभार मैं और कियो तीय है। और इसे से जुड़े एक और बड़ी ख़बर आप जा लीजे खेरसौन मिलिटरी बेस पर रूसी सेना के कबजे का बड़ा दावा हुआ है खेरसौन पर पूरी तरह से नियंत्रण का दावा है यहां पर रूसी सेन पर पूरा का पूरा पूरा हो चुका है और Kherson का जो military base है अब उस पर भी रूसी सेना ने कबजा कर लिया है और इसी से जुड़ी एक और बड़ी खबर आपको बता दे युक्रेनी सेना का रूस पर बड़ा पलचाँड हुआ है। उक्रेन की सेना ने जारी किया एक वीडियो और वीडियो में रूसी सेना पर हमले की जो तस्वीरें हैं वो सामने दिखाई हैं। एलाके हैं जहाँ पर यूक्रेनियन सेना रूसी सेना को मूतोर जवाब दे रही है और रूस को भी इस में आपको बता दें भारी नुकसान उठाना पड़ा है और चले हैं एक और बड़ी खबर यूक्रेन के खर सौर में रूसी सेना ने बड़ा तांटो मचाया है रूस ने यूडि सेनकों पर जबरदस्ट तरीके से परट्वार किया है रूसी सेनकों के परट्वार से यूडि सेनिक भाक खड़े हुए यूजी टेक अक हत्यार वला ब और जादा बढ़ गई वहां से उक्रेनियन सेना भाग गई तो वहां पर जो वेपन्स जो अत्यार रखे हुए थे अब उस पर रूसी सेनिकों ने कब्जा जमा लिया है तो देखें किस तरीके से उक्रेन के खरसान में रूसी सेना का तांजा लगातार दिखाई दे रहा है रूसी सेनिकों पर जबरदस्त तरीके से पलट ओर किया है रूसी सेनिकों के पलट ओर से उक्रेनी सेनिक भाग खड़े हुए युक्रेनी सेना के हत्यार बोला बारूर हर जगहों पर रूसी सैनिकों का सक्बसा है बकाइदा रूस की ओर से इसकी तस्वीरे भी साजा की गई है